Hello and welcome friends, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं एक खास चीज जो कि टैली प्राइम से रिलेटेड है। आइए देखते हैं वो खास चीज है क्या। सबसे पहले टैली प्राइम ओपन किया, यहाँ पे ईबे बिल वही पुरानी कंपनी है हमारे पास, और जब हम एंट्री पास करने जाते हैं किसी भी वाउचर में, सपोज कीजिए चलिए हम परचेज में ही एंट्री पास करते हैं क्योंकि ये एंट्री परचेज से ही रिलेटेड है। तो सप्लायर द्वारा दिए गए बिल का यहाँ पे नंबर डाल दिया हमने, वो डेट आएगी जिस डेट पर होगी परचेजिंग। सपोज कीजिए कि यहाँ पर हम कैश में परचेज कर रहे हैं, या आप क्रेडिटर पार्टी का लेजर भी लगा सकते हैं, ठीक है, आपकी इच्छा, आप क्रेडिटर पार्टी का लेजर भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे GSTIN आ गया, यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर ये परचेज का लेजर बनाना है, तो चलिए बनाते हैं परचेज का लेजर, PURCHASE purchase, और यहाँ परचेज लिख दिया। चलिए परचेज नाम से ही बना लेते हैं। अब जैसे ही एंटर करते हैं तो यहाँ पे ये कहता है कि name already exist, enter a different name. अब यहाँ पर हम फिर क्या करते हैं, समस्या खड़ी हो जाती है, यहाँ से बाहर आते हैं। बाहर आने के लिए आपको क्या करना है, एस्केप बटन प्रेस करना है, और एस्केप बटन प्रेस करके क्या करना है, आपको बाहर आ जाना है। और बाहर आने के बाद यहाँ पर अब आप देखेंगे तो यहाँ पे तो परचेज का लेजर दिखाई नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बाहर आते हैं पहले पूरा, और फिर आप जाते हैं कहाँ पर, अल्टर वाले ऑप्शन पे चले जाते हैं। गेटवे ऑफ टैली पर जाने के बाद अल्टर ऑप्शन पे जैसे ही जाते हैं तो यहाँ लेजर मिलता है आपको, तो लेजर पे चले जाते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ता है परचेज। अब आप परेशान कि यहाँ पर फिर हम एंट्री करते हैं, बी बटन प्रेस करते हैं, फिर यहाँ सप्लायर द्वारा दिया गया इनवॉइस नंबर डाला, इस बार क्रेडिटर पार्टी का लेजर भी लगा लिया, एंटर किया, एंटर किया, और यहाँ पे GSTIN डाल दीजिएगा, फिर यहाँ पे परचेज का लेजर नजर ही नहीं आता है। अब यहाँ पर बड़ी समस्या हो जाती है क्योंकि आप अगर आप बिगिनर हैं तो आप इस बात को नहीं समझ पाएंगे कि आपने गलती कहाँ करी है। तो मैं आपको बताता हूं कि गलती आपने कहाँ करी है, ठीक है। पहले बाहर आ जाइए यहाँ से और आ जाइए कहाँ पर, अल्टर पे आ जाइए, और यहाँ से आ जाइए लेजर पर। और जैसे ही लेजर पे आते हैं तो आपको दिखेगा ये परचेज का लेजर। जैसे ही आते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर परचेज का आपने ग्रुप गलत कर दिया है, जिसकी वजह से परचेज का लेजर ही नहीं नजर आ रहा है, और यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड से P press करना है और P press करके यहाँ पर कर लेना है परचेज अकाउंट। और जैसे ही परचेज अकाउंट करेंगे तो फिर एंटर करिए, एंटर करिए, एंटर करिए, एंटर करिए, और लास्ट तक एंटर एंटर करके और एंटर कर दीजिए, तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। और एक्सेप्ट होने के बाद अब जबकि आप परचेज वाउचर में एंट्री पास करने जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे, चाहे आप कैश कर दीजिए, चाहे आप क्रेडिटर पार्टी का लेजर लगा के कर लीजिए, जैसे भी करिए, तो यहाँ पे परचेज का लेजर आपको नजर आना शुरू हो जाएगा। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, वैसे इस वीडियो से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, thank you for watching this video.